Hello everyone, welcome to botany student. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे poisonous versus edible mushroom के बारे में कि हमारे पास कौन कौन सी मशरूम है जो कि पॉइजनस है और कौन सी जो है वो एडिबल है। उनके बीच में डिफरेंस देखेंगे और हम जो है पता लगाने की कोशिश करेंगे बाय मॉर्फोलॉजिकल मेथड और ट्रेडिशनल मेथड से कि कौन कौन से मशरूम को हम जो है वो वो एडिबल है। सो, जो टर्म मशरूम है उसमें हमारे पास आता है edible mushroom, उसके लिए हम मशरूम की टर्म यूज़ करते हैं। और जो टोड स्टूल है उसमें हमारे पास वो फंगी आती है जो कि पॉइजनस होती है, ठीक है। बहुत सी कम जो है वो poisonous mushroom पाई जाती है। 90% of the fatal case assigned to mushroom eating are caused by toxic effect of the species belong to genus. सबसे ज़्यादा जो टॉक्सिक इफेक्ट दिखाए जाते हैं वो कौन सी स्पीसीज होती है? अमेनिटा। अमेनिटा के पैलाडोइस, अमेनिटा वर्सोआ और अमेनिटा वर्ना, ये नाम जो हम याद कर सकते हैं, ठीक है। ये जो है पॉइजनस है, हाईली पॉइजनस स्पीसीज है। वहीं दूसरी तरफ अमेनिटा रुबेंसा, अमेनिटा की ही एक स्पीसीज है, वो एडिबल है। It has been estimated that out of 15,000 species of fleshy fungi, about half of them are edible and as many as 100 species are poisonous, and therefore consumption of wild mushroom require adequate precaution to avoid accidental death due to mushroom poisoning. हमारे पास ये सब जो है 15,000 स्पीसीज हैं, उनमें से 100 जो है वो पॉइजनस है। तो हमें कभी भी अगर हमें विल्ड मशरूम जो है अगर हम उसको कंजप्शन करें तो हमें जो है पहले उसकी चेकिंग करनी चाहिए, ठीक है, प्रिकॉशन करनी चाहिए ताकि कोई भी तरह का हमें इल इफेक्ट ना हो या तक हम उससे बच सकें। क्योंकि ऐसे बहुत से केस आते हैं जहाँ पे जो है विल्ड मशरूम या फिर poisonous mushroom को खाने के कारण लोगों को हेल्थ इशू आ रहे हैं या फिर उनकी डेथ तक हो जा रही है। तो हम देखते हैं poisonous versus edible mushroom के बारे में, उनकी मॉर्फोलॉजी मेथड से। दूसरा रहेगा हमारे पास ट्रेडिशनल मेथड। तो पहले देखते हैं मॉर्फोलॉजिकल मेथड। इसमें हम बात करेंगे poisonous mushroom के बारे में या डेथ कैप के बारे में। तो poisonous mushroom में हमारे पास जो है एक सैक होता है या कप लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम वोल्वा बोलते हैं at the base of stalk. तो क्या आइडेंटिफिकेशन होगी जब हमारे पास जो है वोल्वा होता है जो मशरूम का, उसके नीचे जो है कैप या कप लाइक स्ट्रक्चर होगा स्टॉक के नीचे। इस तरह से हमारे पास मशरूम होती है, इसका स्टॉक यहाँ पे जो है वोल्वा होता है, ठीक है, कैप या कप लाइक स्ट्रक्चर होगा तो वो हमारे पास जो है poisonous mushroom होगी। It should be observed very careful to see the skin as it may not be always prominent. इसको जो है बहुत ध्यान से हमें देखना पड़ता है। It has a skirt like ring on the stalk near the cap. Gill on the under surface of cap are white. जो गिल्स होंगे वो वाइट होंगे। It's grow up singly और इन टूज। या तो ये सिंगल होगी जो poisonous mushroom, जो poisonous mushroom होगी, या तो वो सिंगल ग्रो होगी या फिर वो टू फॉर्म में दो इकट्ठे ग्रो होंगे, ठीक है। ये हो गया मेरे पास poisonous mushroom के बारे में। मॉर्फोलॉजिकल देख के हम कैसे पता लगा सकते हैं। Edible mushroom की बात करते हैं तो out of the two important morphological features which are volva and ring.
Either one only is present. Example ring in button mushroom and volva in paddy straw mushroom. तो जो मॉर्फोलॉजिकल मेथड है इस पे हमें ज़्यादा ध्यान देना नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि मॉर्फोलॉजिकल बहुत सारी चीज़ें जो है हमें सेम लगती हैं। तो अगर हमारे पास वोल्वा या रिंग में से दोनों में से एक चीज़ प्रेजेंट है, जैसे हमारे पास वोल्वा रिंग प्रेजेंट होती है बटन मशरूम में, वोल्वा प्रेजेंट होता है पैडी स्ट्रॉ मशरूम में, या फिर ये दोनों एब्सेंट होते हैं हमारे पास ऑयस्टर या मिल्की मशरूम में। ये था हमारे पास मॉर्फोलॉजिकल मेथड। अब बात करते हैं ट्रेडिशनल मेथड की। तो ट्रेडिशनल मेथड में जो मेरे को भी लगता है कि ज़्यादा इफेक्टिव है, जिससे हम पता लगा सकते हैं। There are some indigenous method for differentiating poisonous and edible mushroom. Poisonous mushroom if soaked in salt water, अगर उसको नमक के पानी में डालेंगे तो वो एक ब्लैकिश कलर देगा वाटर को, तो वो poisonous mushroom है। सिल्वर या कॉपर के जो आर्टिकल्स हैं वो ब्लैक कलर के हो जाएंगे अगर हम उसमें जो है poisonous mushroom ऐड करेंगे। मिल्क जो है कर्ड्स हो जाएगा, मिल्क की कर्डलिंग हो जाएगी एक इमीडिएटली अगर वो poisonous mushroom के कॉन्टैक्ट में आता है, तो हम यहाँ से पता लगा सकते हैं कि वो एडिबल है या पॉइजनस है। Unusual change in colour of onion and brinjal occur when cooking along with poisonous mushroom. अगर हमने ऑनियन और ब्रिंजल के साथ किसी मशरूम को पकाया है तो वो एकदम से उसका कलर जो है वो चेंज हो जाएगा, तो हमें पता लग जाएगा ये poisonous mushroom है। Some brinjal pieces are its flower, अगर हम कुछ ब्रिंजल के पीसेस या फिर उसके फ्लावर को डिप करते हैं मशरूम, मशरूम लिए उनको वाटर में सो के उस वाटर में अगर हम ब्रिंजल के पीस या उसके फ्लावर को डिप करेंगे तो वो जो है ब्लैकिश हो जाएगा, जिससे हमें पता लगेगा कि मशरूम जो है पॉइजनस है। Garlic flakes into a dark colour when add to water along with poisonous mushroom. Garlic जो है वो फ्लेक्स हो जाएगा एकदम से अगर उसको हम poisonous mushroom वाले वाटर में डाल देंगे। If a mushroom has been eaten by slugs और rabbit it can be safely eaten by human being. अगर उसको जो है रैबिट्स या स्लग्स ने खाया है तो हम उसको जो है ईजिली कंजप्शन कर सकते हैं उसकी कि वो सेफ है ह्यूमन बीइंग के लिए। All white colour mushroom are edible, जो भी वाइट कलर के होते हैं वो एडिबल होते हैं। ज़्यादातर मशरूम जो है वो जो नॉन एडिबल होते हैं वो डार्क कलर के होते हैं। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने देखा मॉर्फोलॉजिकल और ट्रेडिशनल मेथड से एडिबल और नॉन edible mushroom के बारे में। इसी के साथ हमारी वीडियो कंप्लीट होती। आई होप आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.